Hello traders and welcome back to the channel. तो आज यहाँ पे डेट 11 April और आज का जो ट्रेड है हमारा यहाँ पे क्लोज हो चुका है और आज हमने बुक किया यहाँ पे four lakh forty three thousand rupees का प्रॉफिट। तो सब कुछ समझेंगे इसके पीछे का लॉजिक क्या था और आज इतना बड़ा प्रॉफिट क्यों हुआ, क्वांटिटीज़ क्या थी, कैपिटल कितना डिप्लॉय किया, ईच एंड एवरीथिंग आज हम थोड़ा सा पूरे डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं फिर से एक बार रिफ्रेश यहाँ पे कर देता हूँ और ये 2023 का अभी मेरा बिगेस्ट प्रॉफिट है। इसके पहले अभी 2023 के मतलब तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं, तो ये मेरा सबसे अभी तक बड़ा प्रॉफिट। और आप लोग देखोगे तो आज मैंने फिन निफ्टी में ट्रेड किया है और बैंक निफ्टी में भी ट्रेड किया हुआ है, ठीक है। तो सीधा चलते हैं चार्ट पे और चार्ट पे जाने से पहले मैं बता दूं ट्रेडर्स, काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि आप जो अपने ट्रेड्स हैं वो शेयर करते हो कि नहीं। तो ऑफकोर्स मैं यहाँ पे ट्रेड शेयर करता हूँ। मैंने फिन निफ्टी का शेयर नहीं किया था because मैं डेली एक ट्रेड देता हूँ। तो आज मैंने दिया था यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड की कॉल थी जो पे जिस पे काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी ट्रेडर्स ने बुक किया। और स्विंग ट्रेड भी मैंने दिया हुआ था बजाज ऑटो का 4030 के प्राइस पे, और अभी आप जाके देख सकते हो वो 4160 से भी ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो this is the benefits of premium learning group. Description box पे मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। So let's start with the analysis, ठीक है। और जो स्विंग स्टॉक्स की भी वीडियो थी, ये स्विंग स्टॉक्स भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपका कितना क्या प्रॉफिट किस रेट पे चल रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ फिन निफ्टी का कि क्या सेटअप था, क्या लॉजिक था, ठीक है। आज हम देखते हैं तो मार्केट आज काफ़ी गैप अप ओपन हुआ। क्या हुआ? बहुत बड़ा आज गैप अप ओपन हुआ मार्केट में, ठीक है। मार्केट में गैप अप होने होने के बाद बहुत बड़ी भाई एज यूजुअल कैंडल बनती है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि जो बी टी एस टी या फिर एस टी बी टी वाले ट्रेडर्स होते हैं वो यहाँ पे अपनी पोजीशंस स्क्वायर ऑफ करते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। उसके बाद हमने क्या देखा, एक स्लाइटली अप ट्रेंड मार्केट में कंटिन्यूस चल रहा था, ठीक है। अप ट्रेंड मतलब निफ्टी में भी चल रहा था कंटिन्यूसली, फिन निफ्टी में भी चल रहा था, बैंक निफ्टी में भी चल रहा था, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, अगर देखो पहला सेटअप मुझे कहाँ पे देखा था, पहला सेटअप मैंने देखा इस पॉइंट पे आके कि ये जो रेजिस्टेंस जोन बन रहा है, अगर मैं यहाँ प्लान कर रहा था कि अगर ये रेजिस्टेंस जोन ब्रेक होता है तो एक बहुत अच्छा ट्रेड मिल सकता है। लेकिन हुआ क्या, मैंने ये ट्रेड लिया क्यों नहीं, because ये बहुत ज़्यादा नैरो था। अगर आप देखो तो स्ट्राइट मोमेंटम और सीधा फॉल करके फिर अपसाइड मोमेंटम दिया, तो इसकी वजह से मुझे कॉन्फिडेंस नहीं आया। और एज़ यूजुअल जैसा मैंने इसमें फीबो इंप्लीमेंट अगर मैं करता हूँ तो फीबो इंप्लीमेंट करने के बाद अगर आप देखोगे तो मैं ये प्लान कर रहा था 0.5 से रिट्रेसमेंट हो जाए तो वो भी नहीं हुआ। फिर मैंने सोचा 0.76 तक भी आ, आएगा तो भी मैं एक प्लान कर सकता हूँ, लेकिन वो बीच से ही लौट गया, तो यहाँ पे मैंने ट्रेड नहीं लिया, ठीक है। लेकिन उसके बाद एक और अपॉर्चुनिटी मुझे मिलती है जो कि आज मेरे लिए जैकपॉट साबित हुई, और वो अपॉर्चुनिटी थी यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या होता है, बहुत अच्छे एक अपसाइड मोमेंटम आता है। उसके बाद ये यहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ करता है कि ये पैटर्न में चलना स्टार्ट कर देता है। जो स्काल्पिंग करता है तो वो बहुत अच्छे ट्रेड्स यहाँ पे लेता होगा। तो मैंने भी यही प्लान किया यहाँ पे कि इस बार मैं मिस नहीं करूँगा। ये मोमेंटम मैं मिस कर चुका था, लेकिन मुझे अब मोमेंटम मिस नहीं करना था। लेकिन मैं ब्रेकआउट के लिए मैंने वेट नहीं किया, क्योंकि होता क्या है, ब्रेकआउट की कैंडल ये इतनी बड़ी कैंडल बनती है कि एंट्री का मौका ही नहीं मिलता है।
इसलिए मैंने ब्रेकआउट का वेट ना करके मैं आपको एक्सप्लेन और करता हूँ। देखो बॉटम से टॉप तक फीबो लगाता हूँ तो क्या एक कन्फर्मेशन मिलता है, एक कन्फर्मेशन यहाँ पे ये मिलता है, जस्ट अ मिनट गाइस, एक कन्फर्मेशन यहाँ पे ये मिल जाता है कि ये 0.786 के एग्जैक्ट सपोर्ट पे इस पे टाइम स्पेंड किया, टाइम स्पेंड किया। और ये जो ब्लू ट्रेंड लाइन आप देख रहे हो, ये ब्लू ट्रेंड लाइन पे भी इसने प्रॉपरली यहाँ पे सपोर्ट बनाया हुआ था, ठीक है। मैं ये सब कुछ रिमूव करके आपको एक्सप्लेन करता हूँ, चार्ट प्रॉपरली विजिबल नहीं हो पा रहा है। तो देखो यहाँ पे सपोर्ट भी था, ठीक है, कंफर्मेशन क्या था, ये जो ब्लू ट्रेंड लाइन है इसका सपोर्ट भी था। अगर आप खुद देखो यहाँ पे सपोर्ट लेके इसने वापस पुल बैक किया, यहाँ पे सपोर्ट लेके वापस पुल बैक किया, तो मेरी भी यही था कि यहाँ से सपोर्ट लेके पुल बैक यहाँ तक का मैंने टारगेट रखा हुआ था, ठीक है। लेकिन हुआ क्या कि यहाँ से थोड़ा सा इसने टाइम स्पेंड किया तो मैंने क्वांटिटीज़ कुछ और ऐड की। मैंने लगभग साढ़े दस हज़ार के आसपास की क्वांटिटीज़ ली थी, आइसबर्ग ऑर्डर मैंने प्लेस किया था और कैपिटल ऑलमोस्ट मैं बोलूँ तो छः लाख के आसपास का डिप्लॉय था कैपिटल अप्रॉक्स, मैंने देखा नहीं था एग्जैक्ट, बट इसके आसपास डिप्लॉय था, ठीक है। क्वांटिटीज़ ज़्यादा थी आज, काफ़ी ज़्यादा थी। और यहाँ पे स्लाइड मोमेंटम आ गया, ठीक है, मोमेंटम आया और इस पॉइंट पे मैंने बुक करने का प्लान नहीं किया, मैंने आधी क्वांटिटी यहाँ पे एग्जिट की। अब मैं आपको दिखाता हूँ ऑप्शन के चार्ट पे। तो मैंने क्या किया, मैंने ये मोमेंटम है, ठीक है, ये वो सपोर्ट जोन है जहाँ से मेरी बाइंग हुई थी। तो मैंने इस पॉइंट के आसपास जब आया तो मैंने इस पॉइंट पे हाफ क्वांटिटीज़ बुक की, मैंने पूरी क्वांटिटीज़ बिल्कुल भी बुक नहीं की। उसके बाद फिर मैंने देखा कि यार मेरा ऑलरेडी अच्छा प्रॉफिट आ चुका था डेढ़ लाख के आसपास, तो मैंने कहा यार थोड़ी सी रिस्क के साथ मैं होल्ड कर सकता हूँ। तो ये देखा मैंने साइडवेज में थोड़ा चलने लगा और ये जब मोमेंटम आया तो मैंने सिक्सटीन रुपीज़ के प्राइस पे यहाँ पे एग्जिट किया ट्रेड्स को, ठीक है, सिक्सटीन रुपीज़ के प्राइस पे। मैं ऑर्डर बुक पे आपको दिखाता हूँ, क्वान्टिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। देखो ऑलमोस्ट सिक्सटीन रुपीज़ के प्राइस में मैंने पूरी क्वांटिटीज़ यहाँ पे एग्जिट कर दी थी, लगभग दस बारह हज़ार के आसपास की क्वांटिटीज़ थी और मैंने बीच में एग्जिट की, बीच में ऐड की, तो ऑर्डर बुक बहुत लंबी है, ठीक है। तो this is the simple analysis जो मैं करता हूँ और आप लोग भी पैटर्न बेस पे भी trading कर सकते हो। यहाँ पे आज ट्रैप स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग मुझे ट्रेड नहीं मिला, आप लोग देख रहे हो जो ट्रैप ट्रेडिंग मैं यूज़ करता हूँ ऑफकोर्स उसके अकॉर्डिंग मैं फ्यूचर्स में ही ट्रेड लेता, लेकिन उस पर मुझे कोई ट्रेड नहीं मिला। इसकी वजह से मैंने ये कन्फर्मेशन, मैंने ये तो मिस कर दिया ट्रेड, ठीक है, लेकिन मैंने प्लान किया कि मैं यहाँ से अब, और ये भी बहुत स्लाइड मोमेंटम था, इसको भी मैंने एक टाइप से मिस ही किया, लेकिन ये फिर से मुझे एक अपॉर्चुनिटी आई, मैंने कहा अब मैं मिस नहीं करूँगा और यहाँ पे मैंने क्वांटिटीज़ ऐड की और यहाँ पे मोमेंटम, यहाँ पे हाफ क्वांटिटीज़ बुक और यहाँ से फिर ये अपसाइड मोमेंटम साइडवेज में चला, ये मोमेंटम और फुल प्रॉफिट हमने ऑलमोस्ट यहाँ पे जो मैंने अभी आपको दिखाया स्पॉट चार्ट पे ऑप्शंस के, वहाँ पे हमने प्रॉफिट बुक कर दिया। इसके बाद जो लॉस है बैंक निफ्टी में उसकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि बैंक निफ्टी में लॉस कैसे हुआ। तो देखो बैंक निफ्टी में लॉस कैसे हुआ, आज के भी ट्रेड्स एज यूजुअल हैं। कंफर्मेशन एक जगह से नहीं, कई जगह से ली गई थी। जो मैंने फिन निफ्टी की कंफर्मेशन ली थी वो कंफर्मेशन एक यहाँ से भी आई थी। यहाँ पे मैंने ये ट्रेड मिस किया, ठीक है। फिर मैंने देखा कि बैंक निफ्टी पे यहाँ पे, अब बैंक निफ्टी में हुआ क्या कि यहाँ पे ये मोमेंटम आ गया था, तो मुझे ये तो फाइनल था कि यार अगर बैंक निफ्टी में ऐसे मोमेंटम्स आ रहे हैं तो फिन निफ्टी में भी आना है। तो एक कंफर्मेशन यहाँ से भी मेरा गया हुआ था, ठीक है। तो मेरा ट्रेड यहाँ पे था, आज बहुत जल्दी मेरे ट्रेड्स बैंक निफ्टी में हो गए थे ऑलमोस्ट साढ़े दस के आसपास। तो लेकिन वो ट्रेड्स उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया और ऑलमोस्ट मेरा लॉस ही हुआ था दोनों ट्रेड्स में, लेकिन वो लॉसेज उतने ज़्यादा बड़े नहीं थे, मैंने इजीली उनको रिकवर कर लिया और ये ट्रेड ने आज अच्छे से प्रॉफिट दे दिया। मैं ऑलमोस्ट आज एक फ़नी बात बताऊं, मैं ऑलमोस्ट ट्रेड, अ, कंप्लीट होने के बाद जैसे 53 के आसपास लॉस आया, मैं वीडियो प्रिपेयर करने जा ही रहा था और इतने में मेरी नज़र पड़ गई फिन निफ्टी के चार्ट पे, और ये सेम अपॉर्चुनिटी जैसी आप बैंक निफ्टी में देख रहे हो, ये अपॉर्चुनिटी मुझे फिन निफ्टी में दिख गई। सपोर्ट बेस पे फीबो के कंफर्मेशन से ट्रेड लिया और ऑलमोस्ट 5 लाख आप देख सकते हो, बस 4000 कम है, इस पे हमने ट्रेड बुक कर दिया। So this is all guys जो आज का मेरा सेटअप था, और जिसको ज्वाइन करना है तो ऑफर चल रहा है, आज शाम के 6 बजे तक ओपन है रजिस्ट्रेशंस, आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो स्विंग ट्रेड स्टॉक्स और ऑप्शन बाइंग के आइडियाज़ के लिए ट्रेडर्स। तो इस वीडियो में इतना ही traders, thank you for watching this video guys.